दोस्तों, हम भारतीयों की संख्या इतनी ज्यादा है कि दुनिया के लगभग हर कोने में हमें हिंदुस्तानी मिल ही जाएंगे। लेकिन क्या आप जानते हैं दुनिया में कुछ जगह ऐसी भी हैं जहां एक भी भारतीय नहीं रहता। आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी ही जगहों के बारे में बताएंगे। तो शुरू करने से पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए शुरू करते हैं। Number 1, Vatican city. दोस्तों, वेटिकन सिटी जो कि 0.44 वर्ग किलोमीटर में बसा हुआ है, यहाँ रोमन कैथोलिक धर्म को मानने वाले लोग रहते हैं। इस देश की जनसंख्या बेहद कम है, लेकिन सबसे हैरान करने वाली बात तो ये है कि यहाँ एक भी भारतीय नहीं रहता। वो बात अलग है कि भारत में रोमन कैथोलिक को मानने वाले क्रिश्चियनों की संख्या बहुत है। Number 2, San Marino. दोस्तों, सैन मैरिनो एक गणराज्य है। यहाँ रहने वालों की आबादी 3,35,620 है। हालांकि इस पूरी आबादी में एक भी भारतीय नहीं रहता। भारतीयों के नाम पर यहाँ आपको सिर्फ टूरिस्ट ही दिखेंगे। नंबर 3, बुल्गारिया। दोस्तों, दक्षिण पूर्व यूरोप में मौजूद बुल्गारिया की आबादी 2019 की जनगणना के हिसाब से 69,51,482 है। यहाँ ज्यादातर ईसाई धर्म को मानने वाले लोग रहते हैं। इस देश में भी भारतीय डिप्लोमेट्स के अलावा कोई भी भारतीय नहीं बसा है। नंबर 4, तुवालू। दोस्तों, तुवालू को दुनिया में एलिस द्वीप समूह कहा जाता है। ये देश ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्व प्रशांत महासागर में मौजूद है। इस देश में लगभग 12,000 लोग रहते हैं। इस द्वीप में सिर्फ 8 किलोमीटर लंबी सड़क है और एक भी भारतीय यहाँ मौजूद नहीं है। ये देश 1978 में आजाद हुआ था। नंबर 5, पाकिस्तान। दोस्तों, हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान में कोई भी भारतीय नहीं रहता है। भारत और पाकिस्तान के बीच तनाव की स्थिति और आर्थिक राजनीतिक हालात के चलते यहाँ कोई भारतीय नहीं बसा है। पाकिस्तान भारत से एक दिन पहले आजाद हुआ था, लेकिन डिप्लोमेट्स को छोड़ दिया जाए तो यहाँ एक भी भारतीय नहीं रहता है। दोस्तों, इन देशों में भारतीयों की संख्या कम होने के पीछे कई कारण हैं। कुछ देशों में प्रमुख धर्म अलग होने के कारण भारतीयों का वहां बसना मुश्किल होता है। कुछ देश बहुत छोटे या दूरस्थ होते हैं, जिससे वहां पहुंचना मुश्किल हो जाता है। कुछ देशों के साथ राजनीतिक तनाव होने के कारण भारतीयों का वहां जाना प्रतिबंधित होता है। कुछ देशों में आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं होती, जिसके कारण भारतीय वहां जाकर बसना पसंद नहीं करते।
हालांकि दुनिया में कुछ ऐसी जगहें हैं जहां भारतीयों की संख्या बहुत कम है, लेकिन भारतीयों का प्रभाव दुनिया के हर कोने में देखने को मिलता है। हमारी संस्कृति, हमारा खाना और हमारी मेहनत दुनिया भर में मशहूर है। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा हमें comment करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिए।